नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news 24। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बड़ी बैठक की। सीएम हाउस में ये बैठक काफी फलपूर्वक रहा, लेकिन इसके जितने ही बड़े चर्चे उतने ही बड़े करनामे भी सामने आ जाते हैं। आपको बता दें, बैठक के बाद से हर एक पार्टी एक दूसरे पर कटाक्ष और बयानबाजियों का दौर फिर से शुरू कर दिया है। इस बैठक से एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। आखिरकार बैठक में ये मुद्दों को सबसे ज्यादा प्राथमिकता दी जा रही है कि किसकी कुर्सी किसके बगल में थी। और ये कुर्सी की लड़ाई बिहार में हमेशा से चलता आ रहा है। बिहार की राजनीति में चाहे बात की जाए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की कुर्सी की बात, उन्हें कुर्सी प्रेमी भी कहा जाता है, लेकिन उन्हीं की मीटिंग में सीएम हाउस में जो बड़ी बैठक हुई है, अब वहां से किसके बगल में किसकी कुर्सी लगाई गई थी, इन बातों की चर्चाएं होनी शुरू हो गई है और ये सियासी गलियारों में भी हलचल तेज कर रही है। बिहार विधानसभा चुनाव नजदीक है, चुनाव के फैसले किसके नेतृत्व में किया जाएगा, किसके पक्ष में कौन वो चेहरा होगा जो कि जनप्रतिनिधि को अपनी तरफ आकर्षित करेगा, ऐसे तमाम मुद्दों को लेकर इस सीएम हाउस में बड़ी बैठक हुई। उपचुनावों में किस तरह से कौन से जगह से प्रत्याशी को उतारने की बात और किन गुंजाइशों के साथ जनता के बीच बातों को रखा जाएगा, इन तमाम मुद्दों पर बातचीत हुई है। आपको बता दें कि इन भी बातों को सामने रखा गया है कि युवा वर्ग के जो लोग हैं बिहार के, खास करके बात की जाए तो बिहार के युवाओं में आजकल एक बड़ी योगदान देखने को मिल रही है और कहा जाए तो एक नई ऊर्जा के साथ ही अपना पहलू सामने रखते हैं। युवा चाहते हैं बिहार का विकास हो, बिहार में पर्यटक स्थलों को दिखाया जाए। इतना ही नहीं, अगर बात की जाए कि बिहार में एक एक मुद्दे को दर्शाया जाए, चाहे बात की जाए बिहार की संस्कृति की बात की जाए, बिहार के ज्ञान की बात की जाए, बिहार की शिक्षा की बात की जाए और सुविधा व्यवस्थाओं की बात हो, युवाओं का सबसे बड़ा योगदान इसमें रहा है आजकल के दौर में। वहीं मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस वक्त चाहते हैं कि युवा वर्ग के लोग भी जाने कि नीतीश काल में क्या कुछ कार्य हुए हैं। लेकिन ये बैठक के दौरान से जो बड़ी खबर अभी निकलकर सामने आ रही है कि किसके बगल में किसकी कुर्सी रही, तो आइए हम आपके बीच बता देते हैं कि आखिरकार ये बातें क्यों खुलकर सामने आ रही है। अगले वर्ष प्रदेश में होने वाले विधानसभा चुनाव में एनडीए नीतीश कुमार के नेतृत्व में ही मैदान में उतरेगा। अब मुख्यमंत्री आवास में एनडीए के प्रदेश नेताओं की महत्वपूर्ण बैठक में एनडीए नेताओं ने इस निर्णय को आगे किया। अगले वर्ष होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए एनडीए ने 225 सीटों का लक्ष्य तय किया है। अब मुख्यमंत्री ने एनडीए की एकजुटता पर जोर देते हुए कहा कि हर हाल में नीचे के स्तर तक संगठन को मजबूत करना है। एनडीए की बैठक में यह स्लोगन गुंजा 2025 फिर से नीतीश। एनडीए की बैठक में अध्यक्षता भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दिलीप जायसवाल ने की, जबकि संचालन जदयू प्रदेश अध्यक्ष उमेश सिंह कुशवाहा ने किया। वहीं बैठक में विषय प्रवेश जदयू के कार्यकारी अध्यक्ष संजय झा ने कराया। हम के संतोष सुमन व लोजपा के प्रदेश अध्यक्ष राजू तिवारी ने अपने दल का प्रतिनिधित्व किया है।
बता दें कि नीतीश कुमार की एक तरफ उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी तो दूसरी तरफ जदयू के कार्यकारी अध्यक्ष संजय झा बैठे थे। लेकिन इस दौरान बड़ी बात हो जाती है कि एक दूसरे की कुर्सी को लेकर के बड़ी बातें निकलना काफी मायने रखते हैं। तो जैसा कि भी आपने सुना कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बगल में उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी बैठे थे, उनके बगल में संजय झा बैठे थे। यानी जो ये कुर्सी की लड़ाई थी, किसके बगल में कौन बैठा है, इन बातों का तो साफ हो ही गया। लेकिन सबसे बड़ी बात हो जाती है बिहार विधानसभा चुनाव, और चुनाव के दौरान एनडीए सरकार जिस दमखम के साथ आगे बढ़ रही है, जिस पेशकश के साथ वो जरियों पर अपने मुद्दों को रख रही है, इससे साफ जाहिर होता है कि एनडीए इस वक्त सबसे ज्यादा सक्रिय दिख रहा है और सक्रिय होने का कार्य भी हो जाता है, क्योंकि चार जगहों पर उपचुनाव होने वाला है। इसे लेकर एनडीए थोड़ी सी भी तालीनता और कहे तो समय की व्यर्थता नहीं करेगी और आगे निरंतर इसी तरह बढ़ती रहेगी। लेकिन सीएम हाउस पे बड़ी बैठक ये काफी फलपूर्वक रहा। ऐसे तमाम एनडीए के घटक दलों और नेताओं के भी बयान सामने आ चुके हैं। तब तक के लिए ऐसे तमाम खबरों के लिए बने रहिएगा ek news 24 पर। धन्यवाद।